आईए आज बनाते हैं लौकी और मसूर डाल की सबजी. सबसे पहले, माइक्रोवेव सेफ बावल में दो चम्मच सरसों का तेल डाल कर एक मिनिट माइक्रोवेव कर लेंगे. फिर उसमें सरसों, जीरा और थोड़ा सा अजवाइन डाल कर एक मिनिट माइक्रोवेव कर लेंगे अब उसमें हरी मिर्च और प्यास डाल कर अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसको दो मिनिट तक माइक्रोवेव में रखेंगे अब इसमें हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, गरम मसाला, नमक और टमाटर डाल कर अच्छे से मिला लेंगे इसको तीन से चार मिनिट तक माइक्रोवेव में रखेंगे अब इसमें लौकी और मसूर डाल, जो पहले पानी में फुला कर रखी थी, उसको डाल देंगे अच्छे से मिक्स करके 9 से 10 मिनिट तक धक कर माइक्रोवेव में रख लेंगे हर दो या तीन मिनिट बाद खोल कर चलाना ना भूलें और जरूरत लगे तो थोड़ा पानी भी डाल दें बस ये तयार है एक दम अलग और स्वादिष्ट लौकी मसूर की सबजी रोटी या पराठे के साथ इसका मजा लें या पराठे का मजा लें रख लेंगे